हेलो दोस्तों, हेलो ऑफिसर्स, क्या हाल है? सुन के अच्छा लगा, मुझे भी अच्छा लगता है जब कोई ऐसे बात करता है तो, क्योंकि ऑफिसर शब्द अपने आप में इतना भारी भरकम शब्द है ना, सुन के अच्छा लगता है। और जब कोई बन जाता है तो बड़ा गौरवित महसूस करता है, बहुत अच्छा महसूस करता है। अब इस ऑफिसर बनने की राह में जो सबसे बड़ा इस टाइम मैं कहूँ एक कठिनाई है ना, वो बच्चों को सिर्फ और सिर्फ CSAT दिख रही है। जीएस में सब फोकस कर पा रहे हैं, बट कहीं ना कहीं CSAT को लेके बच्चों के दिल में अभी भी डर बना हुआ है। वाजिब भी है, because थोड़ा चेंज ऑफ ट्रेंड हो गया, थोड़े क्वेश्चन मुश्किल आ गए, तो बच्चों को लगा यार ये तो हम कर ही नहीं सकते। बात फिर कोर्ट रूम तक पहुंच गई। हुआ क्या, जो बच्चे प्री क्वालिफाई कर गए वो मेंस देंगे और ऑफिसर भी बनेंगे। अब हो क्या रहा है, बच्चों के दिल में सबसे बड़ा डर क्या है, ये वीडियो उसी को लेके है कि will UPSC CSAT 2024 exam be like UPSC CSAT 2023, कि जो 2024 में CSAT आने वाला है, जिसकी हम सब मतलब दिन रात तैयारी कर रहे हैं, शायद कुछ नहीं भी कर रहे हैं, कुछ उस समय की वेट कर रहे हैं कि मुहूर्त निकलवाएंगे और तैयारी करेंगे। हम होंगे बहुत सारे जो इस वीडियो को देख रहे हैं, मुहूर्त निकलवाएंगे करेंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने भी सोचा ही नहीं CSAT को, उनके दिमाग में भी, भी ये अभी भी यही बात है कि भैया 2-3 महीने में कर लेंगे तैयारी, फिर एंड में वही होगा जो 2023 में बहुत सारे बच्चों के साथ हुआ, आपके साथ 2024 में हो जाएगा, क्या फर्क पड़ता है। बट क्या स्ट्रेटजी सही है? अगर 2024 का एग्जाम भी ऐसा ही है 23 का, तो क्या होगा? वन बाय वन जो जो क्वेश्चन बनते हैं, या अगर ऐसा एग्जाम आया तो मुझे क्या करना चाहिए, क्या क्या क्वेश्चंस बच्चों के द्वारा बेसिकली पूछे जा रहे हैं, उन क्वेश्चंस का सारा जवाब मेरे पास आज इस वीडियो में है। ठीक है, देखिए सबसे पहले टारगेट UPSC CSAT 2024 की CSAT को कैसे क्वालिफाई करें अच्छे तरीके से, बच्चे क्या क्या क्वेश्चंस पूछ रहे हैं उनकी बात करते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे 2023 का जो एग्जाम एनालिसिस था कि 2023 में एग्जाम किस लेवल का आया था, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आए थे, वो आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, चलिए स्टूडेंट्स देखिए, अगर मैं 2023 की बात करूं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस टॉपिक्स हैं, किस टॉपिक से कितने आए थे देखें। सबसे पहली बात, परसेंटेज से मेरा एक क्वेश्चन था, टाइम एंड वर्क से भी एक क्वेश्चन था, एजी से एक से दो क्वेश्चन थे, मेंसुरेशन से दो क्वेश्चन थे, नंबर सीरीज से एक क्वेश्चन था, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट से एक था, बेसिकली कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन था स्टूडेंट्स, क्लियर। नेक्स्ट है प्रोबेबिलिटी से एक क्वेश्चन था आपका, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन चार से पांच थे, अर्थमेटिक बेस्ड, वेन डायग्राम का एक क्वेश्चन, नंबर सिस्टम के बीस से ज्यादा क्वेश्चन, और इसमें एलसीएम प्लस एचसीएफ को भी जोड़ दूं तो तकरीबन तकरीबन दो तीन क्वेश्चन और लगा लीजिए। परमुटेशन कॉम्बिनेशन के छह, एलसीएम एचसीएफ एक, मेंसुरेशन एक, बिकॉज एलसीएम एचसीएफ जिसमें सिर्फ एलसीएम एचसीएफ पूछा था एक, वरना जो नंबर सिस्टम के कुछ क्वेश्चन थे वो एलसीएम एचसीएफ और नंबर सिस्टम के मिले जुले क्वेश्चन थे। तो ये था 2023 का पेपर का एनालिसिस, जिसने बच्चों को डरा दिया और सोचने में मजबूर कर दिया कि भैया क्या ये वो एग्जाम है जो हम कभी क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। अब रीजन क्या है जो बेसिक बच्चों के दिल में है, लैक ऑफ कंसंट्रेशन, या आप कहो प्रैक्टिस की तैयारी, प्रैक्टिस नहीं है अच्छे से। उन्होंने वो तैयारी, उस लेवल की तैयारी नहीं की जो एक अच्छे इंडिया के टफेस्ट एग्जाम के लिए होनी चाहिए, बिकॉज यूपीएससी सबसे टफ एग्जाम है, इससे टफ तो कौन सा एग्जाम होगा आप, क्लियर। चलिए, what will be the safe attempt for CSAT for exam. अब देखो सबसे पहला जो क्वेश्चन है ना बच्चों का यही होता है जब वो पेपर देने जाते हैं, सर सेफ सेफ अटेम्प्ट क्या होगा। देखो यार सीधी सी बात है ना, इसके आपके मार्क्स जुड़ने, सिर्फ एक क्वालिफाइंग नेचर है, छियासठ सत्तासठ नंबर आपको लेने। आपका अटेम्प्ट का मतलब क्या होता है आपको पता है? अटेम्प्ट का मतलब ये होता है कि जितने क्वेश्चन आप ठीक कर पाओ। सपोज करो 80 क्वेश्चन है, किसी बच्चे ने 80 के 80 क्वेश्चन कर दिए, क्या गारंटी है कि वो क्वालिफाई करेगा? क्या पता उसकी ज्यादा नेगेटिव मार्किंग हो जाए, बिकॉज वन थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग भी है। सोच के देखो, एक वैलिड पॉइंट है व्हाट I am saying कि सेफ अटेम्प्ट क्या होता है। सेफ अटेम्प्ट नाम की कोई चीज नहीं होती, सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन सही करना। आप ये बोल सकते हो कि कितने क्वेश्चन सही करें, वो तो आपको ऑलरेडी पता ही है। ढाई नंबर का क्वेश्चन है, पैंसठ सत्तर पैंसठ के सतासठ नंबर लेने, छियासठ सतासठ। तो कभी भी सेफ अटेम्प्ट की तरफ मत जाओ, आप बस क्वेश्चन को ठीक करने के लिए जाओ कि मुझे क्वेश्चन को ठीक करना, चाहे वो कमी क्वेश्चन बनाऊं मैं। एक सौ वाले बच्चे को भी उतनी वाहवाही मिलेगी जितने सिक्सटी सेवन वाले को मिलने वाले, सिक्सटी सिक्स वाले को मिलने वाली है, बिकॉज दोनों ने क्वालिफाई किया एग्जाम, दैट्स इट. इतना ही मेरा क्या नाम है, इतना ही मेरी क्वालिफिकेशन, इतना ही मुझे चाहिए। बट मैं अगर ये बात बोलूं कि आप हंड्रेड प्लस मार्क्स के लिए जाओ ताकि तैयारी आप अच्छी रखो, डर का काम ही खत्म। वो कैसे आएंगे मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा, सारी चीजें ए टू जेड बताऊंगा आपको मैं। बट थोड़ा सा कंसंट्रेशन लेवल बना के इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज अब सीसेट का टाइम आ चुका है आपका, डिले मत करो बच्चों, बाद में दिक्कत होगी बहुत ज्यादा। नेक्स्ट देखो, what kind of practice do we need. अब ये प्रैक्टिस क्या शब्द है, बिकॉज देखो जीएस तो है नहीं कि पढ़े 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 हो गए, इसमें आपको चाहिए प्रैक्टिस। बिकॉज अगर आप तेईस की एनालिसिस देखो तो तकरीबन तकरीबन पैंतीस से चालीस क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट चालीस क्वेश्चन आपकी फिफ्टी परसेंट था जो एप्टीट्यूड से था। तो क्या एप्टीट्यूड ऐसी आ जाएगा या मैथ एंड मेंटल एबिलिटी जिसको बोलते हैं वैसी आ जाएगा? नहीं, उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अगर मैं आपको ये बोलूं डेली का Thirty to forty five minutes are enough. तो क्या चलेगी बात? तीस मिनट से पैंतालीस मिनट, बट वो कब, ये भी बताऊंगा लेक्चर के एंड में कि तीस मिनट से पैंतालीस मिनट का वो समय डेली प्रैक्टिस के लिए काफी है। चौंकिएगा मत, मैं कोई आपको दूसरे टीचर्स की तरह या बाकियों की तरह मैं ये नहीं कह रहा कि डेली भाई चार घंटे पढ़ो, पांच घंटे पढ़ो, कोई जरूरत नहीं है। बट वो कब से, जब आप आज से ही सही डायरेक्शन से पढ़ना शुरू करोगे। डेली का पौना घंटा सीसेट खत्म। बट कैसे, ये भी आपको बताऊंगा लेक्चर के एंड में। मैं समझ आ गया बात, ये भी लेक्चर के एंड में बताऊंगा आपको मैं। नेक्स्ट देखिए क्या है मेरे पास question, how many hours of study do we sorry need not need, माफ कीजिएगा, it's need to qualify. Daily का अगर मैं आपसे बात करूं एक से दो घंटे, अभी आप कहोगे सर पैंतीस से चालीस मिनट, वो मैंने प्रैक्टिस के लिए बोला, पैंतीस से चालीस या आधे घंटे से पैंतालीस मिनट की प्रैक्टिस आपको चाहिए। बट अगर आप बात करो एक से दो घंटा काफी है। अब पैंतीस चालीस मिनट में और इसमें क्या फर्क है, इसका मतलब पता क्या है, वो तीस से पैंतालीस मिनट आप सिर्फ क्या करो, एमसीक्यू प्रैक्टिस, बाकी जो आपके पास बचा एक आवर या एक से दो घंटे भी छोड़ो, एक से डेढ़ घंटे की मैं बात करता हूं, बाकी जो पैंतालीस मिनट बचे ना, इस पैंतालीस मिनट में आप अपने कॉन्सेप्ट पे काम करो, इतना more than sufficient, more than enough है इतनी तैयारी। बट ये कब, ये भी बताऊंगा एंड में, ये भी बताऊंगा आपको एंड में कि कैसे तैयारी करनी होती है। अगर ये इसको आपने अच्छे से क्वालिफाई करना है तो कैसे करेंगे बताऊंगा आपको मैं, थोड़ा वेट कीजिए। नेक्स्ट क्या है, do we need to complete whole syllabus, मतलब क्या मुझे कंप्लीट सिलेबस कंप्लीट करना पड़ेगा या सिर्फ मैं बाकी बच्चों की तरह एक नंबर सिस्टम के पीछे पढ़ा रहा हूं, नंबर सिस्टम हो गया, एलसीएम एचसीएफ हो गया, परमुटेशन कॉम्बिनेशन प्रोबेबिलिटी, ये पांच छह चैप्टर्स हैं इनके पीछे पढ़ा रहा हूं मैं, पांच छह भी तीन चार हैं, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे जो पूछ रहे हैं वो यही पूछ रहे हैं सर नंबर सिस्टम कैसे करें, नंबर सिस्टम कैसे करें। भैया अगर इस साल नंबर सिस्टम से क्वेश्चन ना हो गए, उसने आपसे अर्थमेटिक से, परसेंटेज से, रेशियो प्रोपोर्शन से सबसे पूछ लिया तो क्या करेंगे? नंबर सिस्टम से अगर क्वेश्चन नहीं चाह रहा है तो क्या करोगे? It's a possibility, I am not saying कि नंबर सिस्टम से प्रश्न नहीं बनेगा, I am not saying yes, but मैं क्या कह रहा हूं कि नंबर सिस्टम इंपॉर्टेंट है, बट क्या बाकी सिलेबस नहीं है? यस, मैं ये कह रहा हूं कंप्लीट सिलेबस मत करो, बट वो तो करो जो इंपॉर्टेंट है। जैसे दो हज़ार तेईस के एनालिसिस मैंने बताया, एटलीस्ट वो चैप्टर तो हमें करने पड़ेंगे भाई। जैसे मैं मिक्सचर एंड एलिगेशन की बात करूं, मिक्सचर का चैप्टर परसेंटेज में खत्म करो, एजेस का चैप्टर परसेंटेज में खत्म करो, पार्टनरशिप का चैप्टर परसेंटेज में खत्म करो। Why are you saying this all are other than chapters? ये तीन अलग अलग चैप्टर हैं, ऐसा क्यों बोल रहे हो? क्या बोलना चाहिए कि सर ये परसेंटेज के अंदर ही है, because ratio and proportion arithmetic में सिर्फ दो ही चैप्टर एग्जिस्ट करते हैं, रेशियो प्रोपोर्शन एंड परसेंटेज। बाकी कोई भी चैप्टर आपका वो सारे के सारे एप्लीकेशन है इन दो चैप्टर्स की, अगर आपको अच्छे से पता हो।
सो ये चीजें समझिए, इन चीजों को बहुत आगे लेके जाना है जब सीसेट अच्छे से क्वालिफाई होगा, अदरवाइज बहुत पीछे रह जाएंगे और एक साल की तैयारी धरी की धरी रह जाएगी अगर सीसेट क्वालिफाई नहीं हो। मेरी बात याद रखना, इस छियासठ सतासठ नंबर नहीं है, ये आपका भविष्य है। मेरी बात सुन लो ध्यान से, ये भविष्य है आपका, और अपने भविष्य से खिलवाड़ करने का आप लोगों को कोई हक नहीं है। या तो छोड़ दो तैयारी, नहीं बस की छोड़ दो, क्यों भाई माँ बाप के पैसे लगा रहा, छोड़ दो, नहीं है बस का। बट अगर करने की ठान ली तो ढंग से करो इसको। जो बच्चा यूपीएससी का ऑफिसर बनेगा ना, आईएएस बनेगा, वो सीसेट के हर एक टॉपिक को उतनी तवज्जो देगा जितना जीएस को दिया जा रहा है। मतलब वो अननेसेसरी का टाइम नहीं लगाएगा, वो क्वालिटी का टाइम स्पेंड करेगा इस पे, मतलब थोड़ा टाइम ज्यादा आउटपुट। समझिए इस बात, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, what are the important topics for UPSC 2024? Definitely definitely number system, आपका LCM HCF, ratio and proportion, percentage, आपका अगर मैं बात करूं permutation combination and probability, these are five six chapters are major chapter for your important topics. अगर मैं important topics की बात करूं सिर्फ, क्योंकि ट्रेंड तो यही बोल रहे हैं ना कि इन चीज ज्यादा प्रश्न आ रहे हैं, तो ये मेरे मेजर टॉपिक्स हैं जो मुझे एटलीस्ट कवर करना। नंबर सिस्टम तो किसी भी हालत में छोड़ना नहीं है, बट याद रखना नंबर सिस्टम करते करते इतना मत खो जाना कि बाकी चैप्टर्स को आप इंपॉर्टेंस ना दो। ये बात प्लीज मेरी ध्यान रखना, please, it's a request. Next, अब जो मैं आपसे बात कर रहा था कि कैसे आप अभी सोच रहे थे ना थोड़ी देर पहले कि 30 से 40-45 मिनट की स्टडी करके कैसे काम चलेगा, ऐसे चलेगा। abhimanu IAS ने अर्ली सीसेट बैच लॉन्च कर दिया है, अभी थोड़ा समय हुआ है, जिसकी टाइमिंग्स क्या है, 3 से लेके 4:30, और ये at least 4 days a week है। इसके कितने 180 प्लस लेक्चर्स मिल रहे हैं आपको, 180 डेडिकेटेड लेक्चर्स मिल रहे हैं, जिसके अंदर आपके पास 90 लेक्चर जो हैं, 90 लेक्चर जो हैं वो आपको लाइव मिल रहे हैं। मतलब ये ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों बैच हैं, चाहे इसको ऑफलाइन ले सकते हैं चाहे इसको ऑनलाइन, आप जैसे मर्जी ले सकते हैं। अब ये 90 लेक्चर्स में 50 क्वांट के हैं, कोई 50 लेक्चर में तो दो बार सीसेट करा दिया जाता है, यहाँ तो सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 50 लेक्चर्स मिल रहे हैं, 25 आपके लॉजिकल के और 15 आपके इंग्लिश के लेक्चर्स हैं। 25 में तो कई जगह कहा जाता है भाई मैं तो रीजन दोनों खत्म करा दो, यहाँ पे 90 लेक्चर्स मिल रहे हैं आपको। तो सोचिए कितना अच्छा मटेरियल मिल रहा होगा। नंबर 2, यहाँ पे आपको ये 90 मिल रहे हैं, उसके प्रीवियस ईयर लेक्चर्स कितने हैं 15, एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने हैं 50 प्लस, लाइव मेंटरशिप सेशन कितने 30 प्लस, तो 180 प्लस लेक्चर्स आपको मिल रहे हैं। और ये मेंटरशिप तो बहुत जरूरी है आपकी मेंटल हेल्थ के लिए, आपको बहुत कुछ सारी चीजें पता चलेंगी। क्लियर? तो this is the format for our exam. अच्छा नंबर दिख नहीं रहा, मैं बता देता हूं, अब I think दिखा होगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, Nine five one triple seven one six five one. WhatsApp कीजिए या कीजिए इस पे कॉल, डायरेक्ट बात वो सही होने वाली है आपकी। क्लियर? तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं बैच, कोई भी प्रॉब्लम है आप कॉल कीजिए और do ask. और जो भी इस डिस्क्रिप्शन लिंक में, डिस्क्रिप्शन में आपको सारा का सारा ब्यौरा दिया जाएगा इस बैच के बारे में। Please like, share and subscribe the channel और please be serious about CSAT. ये आपके भविष्य का सवाल है और अपने भविष्य से खिलवाड़ प्लीज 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 मत कीजिए। Is that clear? So please video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। Thank you.